नमस्कार, फ़र्स्ट इंडिया के खास कार्यक्रम आमने सामने में आपका स्वागत है। Guinness book of world records के कई रिकॉर्ड तो आपने सुने होंगे, लेकिन हाल ही में देश में एक ऐसा रिकॉर्ड बना जिसको लेकर राजनीतिक क्षेत्र में हलचल सी मची हुई है, बहस छिड़ गई है, चर्चा हो रही है। भारतीय जनता पार्टी दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी बन गई है, यानी कि डिजिटल मेंबरशिप के जरिए दुनिया में सबसे बड़ी सदस्य संख्या आज भारतीय जनता पार्टी की है। आखिर में ये कारनामा कैसे हुआ? क्या ये कारनामा पार्टी को आगे ले जाएगा? इन सब पर बातचीत के लिए आज हमारे साथ हैं राजस्थान भाजपा के महामंत्री और राजस्थान में सदस्यता अभियान के प्रमुख Narayan Panchariya. नारायण जी, बहुत बहुत बधाई हो आपके इस वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाने वाली पार्टी के लिए।
धन्यवाद।
आखिर में ये रिकॉर्ड बना कैसे? क्या ये रिकॉर्ड दूसरे रिकॉर्डों की तरह हवा हवाई है या कुछ इसमें ठोस बात भी है?
देखिए, अब देश के अंदर जो कुछ भी होगा वो निश्चित तौर पर ठोस ही होगा। इस देश की जनता ने और जब 17 करोड़ वोट देकर 17 करोड़ वोट हमें मिले, आदरणीय नरेंद्र भाई मोदी को देश का प्रधानमंत्री बनाया और भारतीय जनता पार्टी को लाइक किया, पसंद किया। जब साथ जुड़े तो एक कार्य योजना बनी। हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह जी ने और नरेंद्र भाई मोदी ने और पूरी राष्ट्रीय नेतृत्व में बैठ करके तय किया कि जब हम चाहते हैं कि भारत दुनिया में नंबर एक हो, इस भारत माता को जगत गुरु के उस उच्च सिंहासन पर आरूढ़ करने की एक जो मन में कल्पना भावना थी, उसको लेकर पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी का जो सपना था उसको साकार करना था। चूंकि मैं सीधा और मेरे पास दायित्व है, दिल्ली की मीटिंगों में बैठता हूं, सारी रचना जब मैंने देखी तो मैं सही कह रहा हूं कि मन में बहुत प्रसन्नता हुई। दीनदयाल जी कहते थे कि जो हमारा मतदाता आज है, कल भारतीय जनता पार्टी का सदस्य बने, परसों यानी आगे चलकर भाजपा का कार्यकर्ता भी बन जाए।
पर यही सवाल उठता है, देखिए आखिर में इस डिजिटल मेंबरशिप के जरिए आपने सदस्य तो बना लिए, वो पार्टी की विचारधारा को मानने वाले हैं या नहीं, पार्टी की रीति नीतियों से संतुष्ट है या नहीं, लेकिन वो आपके मेंबर बन गए हैं। क्या ये बड़ा सवाल खड़े नहीं करता कि आपकी पार्टी की रीति नीतियों से, आपकी विचारधारा से सहमत नहीं होते हुए भी डिजिटल केवल एक नंबर के जरिए उनको मेंबर बना दिया गया है? ये सवाल नहीं खड़े करता।
बिल्कुल प्रश्न नहीं उठता। हमारे पास शिकायतें ये आती थी कि साहब आपकी मेंबरशिप में पारदर्शिता नहीं है, आपकी मेंबरशिप के माध्यम से कई ऐसे लोग जो अपनी इच्छा से और संगठन पर कब्जा करना, यानी खुद ने अपने सदस्य बनाए और अध्यक्ष खुद बन गए, इस प्रकार की घटनाएं भी और कई तरह की शिकायतें थी। मैं ये सोचता हूं जब दुनिया इस गति से चल रही है कि बिल्कुल नई टेक्नोलॉजी उसका उपयोग किया जाए। और तो और इस दुनिया के अंदर चाइना की जो पार्टी नंबर एक पर थी, सात करोड़ साठ लाख मेंबरशिप थी। भाजपा ने तय किया था, आदरणीय मोदी जी, अमित शाह जी ने कहा कि इस देश में 10 करोड़ सदस्य बनाकर हम नंबर एक, दुनिया की नंबर एक पार्टी।
पर नारायण जी, बड़ा सवाल ये उठता है कि जो चीन की कम्युनिस्ट पार्टी है, वहाँ की सदस्यता का एक प्रोसेस है। वहाँ की सदस्यता को प्राप्त करने के लिए ही लंबे दौर गुजरते हैं। यहाँ तो एक झटके में आप मोबाइल के ज़रिए उसको सदस्य बना रहे हैं। क्या ये सवाल खड़े नहीं करता आखिर में? भाजपा को भाजपा को कहते थे कि विचारधारा की
देखिए जी, आजकल कोई व्यक्ति अपनी बिगर इच्छा के कोई काम करता नहीं। मोबाइल निकाला, नंबर डायल किया, one eight zero zero two zero two zero करके क्लिक किया, वो जब बाद में जब नंबर आया तो उस पर भी गौर करके वापस एसएमएस भेजा।
पर पर नारायण जी, यही सवाल है कि भले ही उसने इच्छा से किया हो, पर क्या आपको लगता नहीं है, क्योंकि आप तो जिस पृष्ठभूमि से आए हैं, संघ की पृष्ठभूमि से पार्टी में राजनीतिक क्षेत्र में आए हैं, क्या आपको लगता नहीं है कि विचारधारा विहीन लोगों के समूह को इकट्ठा करके पार्टी कहीं गलत दिशा में तो नहीं चली जाएगी? क्योंकि संगठन जो है भारतीय जनता पार्टी विचारधारा पे आधारित संगठन है, ऐसा कहा जाता है।
इन प्रश्नों का जो उत्तर हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष ने दिया तो मैं सोचता हूँ सारे लोग संतुष्ट थे। मैं थोड़ा सा आपके माध्यम से बताना चाहूँगा आम जनता को और कार्यकर्ताओं को कि ये मात्र कार्यक्रम सदस्य बना लेने लेने तक सीमित नहीं है कि हमारे से 10 करोड़ हो गए तो बस वाहवाही होगी, पीठ थपथपा ली, हाँ हम बहुत बड़ी पार्टी बन गए, ऐसा नहीं है। अब जो हमारा अभी एक तारीख से, एक मई से लेकर लगातार तीन महीने तक, और जिस प्रकार से भाजपा का हमारा अभी तक का, जैसे तेरह लाख हम थे भाजपा के राजस्थान में, अभी तेरह लाख कुछ हजार हम थे, तेरह लाख की जगह हम राजस्थान के अंदर अभी पिचहत्तर लाख हो गए।
राजस्थान में। जी। पिचहत्तर
तो हमारे जो जिस क्षेत्र के जो लोग हैं, लिस्टें हमारी तैयार हो गई, क्योंकि सॉफ्टवेयर में हमारा ऐसा सिस्टम था बना हुआ कि उसके अंदर हर क्षेत्र वाइज बिल्कुल इवन then booth तक पहुंचेगा, क्योंकि हमने बूथ तक हमने ये किया था कि आप अपने पोस्ट ऑफिस के पिन कोड नंबर भेजिए।
हर क्षेत्र वाइज। अच्छा, हर बूथ का अलग है। जी।
उस पोस्ट ऑफिस का एक ऐसा नेटवर्क है इस देश के अंदर आज भी कि उससे नीचे तक की सारी व्यवस्था क्लियर हो गई।
जी।
अब हमारा कार्यकर्ता हमारी सरकार की उपलब्धियाँ प्लस भाजपा क्या है और इस देश में भारतीय जनता पार्टी क्यों है और पार्टियाँ भी तो बहुत है, ऐसा कुछ बिल्कुल ये लेकर के महासंपर्क का अभियान चलेगा।
मैंने उनके एजुकेशन का काम शुरू हो जाएगा
और एक निवेदन और करूँ, एक और अभियान चलाया है, ये तो हो गया हमारा साधारण कार्यकर्ता। अब उसके अंदर हमारा जो सक्रिय कार्यकर्ता का जो है वो काम हमने अभी शुरू कर दिया। सक्रिय कार्यकर्ता के अंदर 100 सदस्य जिस बंदे ने बनाए, वो तो कोई जबरदस्ती होते मोबाइल से, एक फॉर्मेट हमने जारी किया था, नेट पर भी था, व्यक्तिगत भी दिए थे, और ये कहा था कि जो सक्रिय सदस्य होगा वही कार्यकर्ता भारतीय जनता पार्टी का पदाधिकारी होगा, वही कार्यकर्ता आगे जाके टिकट लेने का हकदार होगा।
मोबाइल से। या पूरे देश में है या केवल राजस्थान है?
पूरे देश में, पूरे देश में। देखिए जी, भाजपा का कुछ भी होता है तो राष्ट्रीय स्तर पर तय होता है, और तो और वहां निर्णय होने के पश्चात भारतीय जनता पार्टी पूरे देश में अगर बूथ पर भी कुछ होगा तो वो निर्णय राष्ट्रीय स्तर पर होगा।
राष्ट्रीय स्तर। नारायण जी, एक बड़ा सवाल, क्योंकि राजस्थान को लेकर उठता है आप, क्योंकि सदस्यता अभियान के प्रमुख थे, शुरुआत में बड़ी झटके लगे, धीरे धीमे धीमी गति, काफ़ी शायद 25 लाख तक पहुंचने में आपको एक बार झटका लगा, फिर धीरे धीरे बढ़ते हुए, और कहते हैं कि सेंटर का बड़ा प्रेशर रहा इसके चलते, फिर पार्टी बाद में सक्रिय हुई।
ये बात भी मैं मानता हूं कि शुरू में हमारी रफ्तार कम रही, उसके पीछे कारण सीधा सा ये था कि जैसे ही हमने अभियान शुरू किया हमारे स्थानीय निकायों के चुनाव आ गए, तो हमने उस चुनाव के अंदर हमारी पूरी शक्ति लगाई। जैसे उसे बाहर आए पंचायत के चुनाव आ गए, 515 प्रवासी कार्यकर्ता हमने निकाले पूरे राजस्थान के अंदर, क्योंकि 515 हमारे मंडल है, हर मंडल पर हमारा एक प्रवासी कार्यकर्ता, हर जिले पर प्रभारी नहीं प्रवासी। हकीकत में वो योजना हमारे इतनी काम आई, नीचे तक सारे हमारा संगठन सक्रिय हो गया और सदस्यता अभियान को बहुत ऊंचाइयां मिली और हम उसकी परिणति है कि हम आज इस स्थिति में हैं।
इसको लेकर बड़े आरोप, जो आलोचनाएं होने लगी हैं कि अब डिजिटल मेंबरशिप के बाद वर्चुअल नेताओं की तैयारी भी कर रही है भारतीय जनता पार्टी। अब जिस तरह से डिजिटल मेंबर हैं, सदस्य हैं पार्टी के, ऐसे ही वर्चुअल नेता, आभासी नेताओं को अब पार्टी खड़ा कर देगी।
देखिए जी, जब हम हमने साफ कह दिया कि हमारा पार्टी का अगर कोई पार्षद भी चुना जाएगा तो वो भारतीय जनता पार्टी का सक्रिय सदस्य होगा। डिजिटल वो नहीं, जो साधारण सदस्य वो नहीं हो सकता। सौ मेंबर से, सौ व्यक्तियों से रूबरू होके उनको पार्टी की बात करके समझा के पार्टी की विचारधारा से जोड़ने वाला, इसलिए ऐसा कुछ नहीं।
पर नारायण जी, नारायण जी ये सवाल ये बड़ा, जैसे जैसे आपकी पार्टी का व्याप बढ़ा है, जैसे जैसे बाहर के दूसरे दलों से या दूसरे विचारों से उलट कर पार्टी में लोग आए हैं, तो पार्टी के अंदर पहले से ही संघर्ष है, वो पार्टी की विचारधारा को अपना नहीं पा रहे हैं और आपस में संघर्ष है। आज तक पार्टी उन्हीं कार्यकर्ताओं को, उन्हीं नेताओं को अपने विचारों में ढाल नहीं पाई है, फिर इतनी बड़ी संख्या में डिजिटल मेंबर्स को कैसे आप विचारधारा से?
लोकसभा चुनाव में 17 करोड़ मतदाताओं ने भारतीय जनता पार्टी को वोट दिए थे। 17 करोड़ में से 10 करोड़ को, मैं कहता हूं नहीं है दुनिया में ऐसी, ऐसा कोई उदाहरण नहीं है। 10 करोड़ लोग जब भारतीय जनता पार्टी से जुड़ गए तो अरे भाई 10 करोड़ लोगों के मोबाइल नंबर अगर हमारे पास है तो इस दुनिया के अंदर आप कल्पना करो कि एक साथ 2 लाख, 3 लाख, 5 लाख लोगों से हमारे प्रधानमंत्री जी बात करेंगे, कभी राजस्थान में मुख्यमंत्री जी बात करेंगे, कभी वहां की उपलब्धियां उस कार्यकर्ता तक जो हम हमसे जुड़ा है वहां हम पहुंचाएंगे। तो ये कहावत है ना कि बार बार अगर सारी चीज उसके पास जाती रहेगी तो वो भी जागृत रहेगा, वो भी सावधान रहेगा, वो भी देश के लिए, राष्ट्र के लिए समर्पित भावना से काम करेगा। ये भी उसका उपयोग उन साधारण सदस्यों के लिए रहेगा।
पर पार्टी के पार्टी के पुराने लोग अभी से ये सवाल उठाने लगे हैं कि जो नए लोग आए हैं वो पार्टी की विचारधारा से पूरी तरह से सहमत नहीं है।
नहीं, ये जो आपका प्रश्न है इससे मैं एक प्रतिशत भी सहमत नहीं हूँ। भारतीय जनता पार्टी का मेरा कोई भी पदाधिकारी, दायित्ववान कार्यकर्ता और विचारों से सहमत नहीं है, इस बात को कतई हम स्वीकार नहीं करते।
पर एक बड़ा सवाल नारायण जी, क्योंकि ये नहीं उठता, क्योंकि आप तो पिचहत्तर के आंदोलन से उपजे हुए नेता हैं और गोविंदाचार्य जी ने एक बड़ा सवाल उठाया था जब उन्होंने पार्टी को छोड़ा था, उन्होंने कहा था कि जिस चाल चरित्र और चेहरा पार्टी का बदल चुका है, ये उन्होंने आज से 20 साल पहले बात कही थी और अब तो आपने प्रवाह बिल्कुल खोल दिया है, पूरी की पूरी तरह से परनाला अब पार्टी के नदी में शामिल हो रहा है। तो क्या इसने तो चाल चरित्र और चेहरे के साथ ही सब कुछ रंग रूप रोगन भी तो नहीं बदल दिया, सब कुछ बदल के रख डाला,
देखो जी, अब जो कुछ भी हो रहा है वो चांसली नहीं हो रहा है, चांसली नहीं हो रहा है, सारा चॉइसली हो रहा है।
नया हो रहा है।
जो कुछ भी इस भारत के अंदर भारतीय जनता पार्टी और जो हमारी सरकारें हैं, चाहे राष्ट्रीय की आदरणीय मोदी जी की सरकार है, चाहे जहां जहां भी राजस्थान में मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे की सरकार है, सबने मिलकर बैठकर सबका एक लक्ष्य है, लक्ष्य विहीन नहीं है हम। अब हमें सब पता है कि हमें क्या करना है।
तो यानी कि यानी कि यानी कि तय कर चुके हैं कि पार्टी का रंग रूप रोगन सब बदल डालेंगे।
बिल्कुल नहीं बदलेंगे। पार्टी का रंग रूप रोगन निखर कर आ गया है, केवल देश में नहीं, केवल देश में नहीं। आपको आश्चर्य होगा कि पहली बार हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री को जिस प्रकार से, चाहे अमेरिका होगा, चाहे फ्रांस होगा, जापान होगा, जर्मन होगा, कनाडा होगा, आप कहीं भी देख लीजिए, अरे भाई भारत माता की जय जयकार विदेशों में हो रही है, वंदे मातरम का गान विदेशों में हो रहा है।
नारायण जी, यही बड़ी बात है कि दुनिया में इस समय भारत की पूजा होने लगी है, भारत की शक्ति को मानने लगे हैं, पर देश में क्या हाल हो रहा है। मोदी जी का लगातार ग्राफ गिरता जा रहा है, किसान आत्महत्या करने को मजबूर हो रहा है। इस पर चर्चा जारी रखेंगे, अभी लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक। ब्रेक के बाद आमने सामने में आपका एक बार फिर स्वागत है। आज हमारे साथ हैं भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता Narayan Panchariya. नारायण जी, बात हो रही थी कि आपने कहा निश्चित तौर पे दुनिया में मोदी जी अब दुनिया के नेता के तौर पे पूजे जाने लगे हैं, लेकिन जो नेतृत्व क्षमता और जिस मजबूती के लिए वो जाने जाते थे देश में, देश के लोग आज निराश हैं और कहने लगे हैं कि मोदी जी को क्या हो गया है।
मोदी जी को लेकर के कोई किसी प्रकार की निराशा नहीं है। भारत के युवाओं की धड़कन कह दें, हर व्यक्ति को आशा की किरण अगर कहीं दिखती है तो मात्र मोदी जी में दिखती है। और एक एमएलए जब खाता खोलता था तो वहां कहते भैया पहले दो विटनेस लाओ। मोदी ने कह दिया हिंदुस्तान के उस गरीब का खाता खोलो, नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री उसका विटनेस है। ये कोई कम बात है क्या?
क्या ये नहीं किया कि सब्सिडी छोड़ो अभियान? मोदी जी ने एक शब्द कहा, तीन लाख, चार लाख लोगों ने सब्सिडी छोड़ दी। क्या पहली बार अटल पेंशन योजना लागू नहीं हुई क्या? उस किसानों को पेंशन देने की योजना नहीं हुई क्या? क्या उस गरीब के लिए दो लाख का बीमा नहीं हुआ है क्या?
नारायण जी, बात बहुत अच्छी है कि ये सारी योजनाएँ अब ज़मीन पे आएँगी, इसका सबको इंतज़ार है। लेकिन क्या नारायण जी लगता नहीं है कि कांग्रेस के शासन में बड़ी संख्या में किसानों की आत्महत्याएँ हुई, विदर्भ के क्षेत्र में, महाराष्ट्र में बहुत बड़ी संख्या में। अब फिर एक साल का रिकॉर्ड आ रहा है, 635 640 किसान आत्महत्या कर चुके हैं उस इलाके में। और राजस्थान में तो कभी किसान की आत्महत्या का कभी सुना ही था। राजस्थान के किसान किस तरह से जूझते रहे सदियों से, लेकिन पहली बार राजस्थान में ऐसा हुआ है कि किसानों को मजबूरी में, गरीबी में आत्महत्या करनी पड़ रही है। तो क्या हमारे लिए शर्म की बात नहीं होती कि हम इतनी बड़ी बड़ी बात तो कर जाते हैं, इतनी बड़ी बड़ी योजनाओं की बात हो जाती है, लेकिन किसान आत्महत्या कर रहे हैं।
देखिए, जहाँ तक किसानों की समस्या का सवाल है, जो प्राकृतिक आपदा हुई, तो मैं आपको बता दूँ, मैंने स्वयं ने जैसे ये हुई उसी दिन शून्य काल के दौरान एक उठाया था। आपने अगर देखा हो तो टीवी में देखा होगा। हमने ये कहा कि राजस्थान का हमारा किसान भाई इतना मजबूत है, चाहे सात सात अकाल पड़ गए होंगे तो भी जो है जूझने वाला।
कभी बिल्कुल
बिल्कुल मैं इस बात से आपके पूर्णतः सहमत हूं, लेकिन इस तरह की अब जो घटना हुई थी, एक हुई थी उस समय भीलवाड़ा में, अभी कल दौसा की हुई, हकीकत में इससे हाँ अलवर में भी हो गई, वो पटड़ी पर आकर के एक किसान का पूरा का पूरा संगठन किसान भाइयों के साथ में है।
अलवर में भी हो गई जी।
जरा मजबूती के साथ खड़े रहें, सरकार आपके साथ है, केवल कहते नहीं है। साथ साथ आपको पता होगा वर्षों से जो नॉर्म्स थे उसमें तुरंत एक आदेश में परिवर्तन कर दिया, कह दिया 33 परसेंट भी अगर फसल खराब हुई है तो उनको हम मुआवजा देंगे।
फिर भी नारायण जी, फिर भी किसान को आत्महत्या करनी पड़ गई। इसका मतलब घोषणाएं तो हो गई, जमीनी स्तर पे नहीं उतरी हैं। घोषणाएं तो हो गई, सहायता नहीं पहुंची है। घोषणाएं तो हो गई, किसान अभी भी बेहाल है।
अभी अभी सप्ताह भर भी नहीं हुआ, तीन चार पांच दिन पहले और ये जो निर्णय हुए हैं, आप समझते हैं कि एक जो गवर्नमेंट का सिस्टम है ये कोई भाजपा ने नहीं बनाया, मोदी जी ने नहीं बनाया, जो ब्यूरोक्रेसी का सिस्टम है, हालांकि उसमें बहुत पारदर्शिता लिया है। अब तो यहां तक कह दिया है कि बिल्कुल डायरेक्ट जो है जाके पेमेंट दीजिए, कोई मध्यस्थता नहीं, कोई पारदर्शिता सीधी, ऐसा कुछ कर रहे हैं। पर थोड़ा देखिए जी, इतना सालों की आजादी के बाद जो कॉलेप्स हुआ सिस्टम है उसको जरा दुरुस्त करने में, ठीक करने में समय तो लगेगा। पहली बार हुआ है कि जब नौ महीने दस महीने हो गए, एक भी आक्षेप, एक भी आरोप किसी प्रकार का, स्वच्छ प्रशासन शासन, अरे कैसे हो सकता है? एक देश का प्रधानमंत्री अगर लाल किले की प्राची से ये बोलता हो कि मैं रक्षक हूं, रखवाला हूं, न खाऊंगा न खाने दूंगा, किसकी हिम्मत है? चाहे कितना भी व्यक्ति बड़ा होगा।
नारायण जी, बात सही है कि मोदी जी की ईमानदारी को लेकर कोई शक नहीं है, उनके भ्रष्टाचार के खिलाफ उनके कमिटमेंट को लेकर भी कोई शक नहीं है, किसी देश की या दुनिया की जनता को किसी को शक नहीं है। लेकिन सवाल यही उठता है, उसके बावजूद नीचे तक हालात वो नहीं बदले। आज भी लेन देन होता है, आज भी कमीशन खोरी होती है, नीचे के सारे कामों की हालत आज भी वही है। बिना किसान, बिना पैसे के अपनी जमाबंदी की नकल नहीं ले पा रहा। किसान के साथ या आम आदमी के साथ वही दुश्वारियां हैं। मोदी जी बहुत ईमानदार हैं, सब जानती है दुनिया, लेकिन मोदी जी के नीचे का अमला आज भी वैसा का वैसा है। जनता और ज़्यादा वेट नहीं कर सकती।
जनता एक साल हो चुका है।
अभी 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 ये ठीक बात आप कह रहे हैं कि निश्चित तौर पर नीचे तक जो है अभी तक जो जिस तरीके से सुधार होना चाहिए नहीं हो रहा है। देखिए जी, आखिर जिस प्रकार की रचना लगातार आजादी के पूर्व से लेकर शुरू हो गया था सिस्टम, रचना उसको दुरुस्त करने में समय तो लगेगा। दुर्भाग्य है अभी हमारा कि राज्यसभा में हम मेजोरिटी में नहीं हैं। उसकी परिणति, उसी की परिणति है कि जिस गति से हमारी सरकार को काम करने की, अरे एक प्रधानमंत्री 24 घंटों में से 18 घंटे काम करे।
नारायण जी नारायण जी सवाल ही उठता है, आपने कहा कि राज्यसभा में बहुमत नहीं है इसलिए बड़ी दुविधा में रहती है सरकार, लेकिन लैंड एक्विजिशन के मामले में ऐसा नहीं होता है, सरकार हट जाती है क्योंकि वो कुछ उद्योगपतियों से जुड़ा हुआ मामला है, क्योंकि धनाढ्यों से जुड़ा हुआ मामला है। वहाँ तो सरकार पूरी तरह से अपना जोर लगा देती है, अपनी पूरी शक्ति को लगा देती है और किसी भी तरह से कभी ऑर्डिनेंस लाके और कभी संयुक्त अधिवेशन बुलाने की कोशिश करके मंशा जताकर इस बिल को पास कराना चाहती है। लेकिन गरीबों के मामले में ऐसा नहीं है।
बहुत बहुत अच्छा, बहुत अच्छी बात आपने पूछ ली। मेरे मन की इच्छा भी थी कि मैं आपके माध्यम से मेरे उन किसान भाइयों को, उन लोगों तक सत्यता पहुंचा दूं। अरे भाई, जब लगता है ना कि हम तो लुट गए, हम, हम समाप्त होने जा रहे हैं, जब टीम कोई हारती है ना तो मारो या मरो उसी स्थिति में, तो विपक्षियों ने तो वो स्थिति कर ली। अरे देश का प्रधानमंत्री जब ये कह रहा है कि एक इंच जमीन भी किसी औद्योगिक घराने को नहीं देंगे, जहां तक संभव होगा सरकारी जमीन, बंजर जमीन को एक्वायर्ड किया जाएगा, जब हमें लगेगा कि आवश्यक है, जितनी जरूरत है उतनी ही जमीन ली जाएगी, चार गुना मुआवजा दिया जाएगा।
नारायण जी, नारायण जी, ये सवाल यहीं उठता है, क्या प्रधानमंत्री जो बोलते हैं वो धरातल पे उतर पाता है? क्योंकि सारी की सारी काम तो मशीनरी करती है, उस मशीनरी को आज तक नहीं बदल पाई है मोदी सरकार भी। तो क्या मशीनरी ने अगर गड़बड़ी की तो जिम्मेदारी किसकी होगी इस कानून के माध्यम से? मशीनरी ने, अफसरों ने चाह लिया कि किसी धनाढ्य को, किसी उद्योगपति को लाभ पहुंचाना है, तो कैसे रोकेगी मोदी सरकार इस कानून के बाद?
देखिए जी, देखिए जी, भारत के अंदर लोकतंत्र है, लोकतंत्र में कानून से काम चलता है, ये तो हम कह रहे हैं।
जी।
अरे कानून पास होने दीजिए, फिर किसकी हिम्मत है, कानून के विपरीत कोई भी नहीं जाता। और मोदी जी की जो दूरदृष्टि है ना, कल आपने देखा, कल आपने देखा होगा कॉन्फ्रेंस के जरिए वहां बैठे दिल्ली में और तुरंत यहां के विभाग को बुला करके कॉन्फ्रेंस के जरिए वीडियो कॉन्फ्रेंस में बात की, सेंट्रल के अंदर उधर और फॉरेस्ट वालों से बात हुई और हाथों हाथ निर्णय करवाया कि जो काम हमारे आदिवासियों के पट्टे को लेकर के बहुत मतलब इतनी रिलीफ आप समझ लीजिए मिली है, कह दिया इस महीने के अंत तक सबके पट्टे हो जाने चाहिए।
पर ये बड़ा सवाल, पर नारायण जी बड़ा ये सवाल उठता है कि जो अभी लैंड एक्विजिशन लागू है, जो यूपीए सरकार ने लागू किया है, उसमें लोगों की राय, सत्तर परसेंट लोगों की राय है, उसमें सोशल जो असेसमेंट की जो बात है, सामाजिक प्रभाव के असेसमेंट की जो बात है, उससे क्यों मोदी सरकार को दिक्कत है, क्यों हटाना चाहती है वो?
क्या हटा रहे हैं? कुछ नहीं हटा रहे हैं, हम तो उल्टा जोड़ रहे हैं उसके अंदर। ये लैंड एक्विजिशन जो है एक्ट को अगर आप ध्यानपूर्वक देखेंगे,
उसमें जनसहमति की धाराओं को हटा दिया गया है, उसमें कहा गया है कि जनसहमति की कोई ज़रूरत नहीं है, उसमें कहा गया है कि जो सामाजिक प्रभाव का जो असेसमेंट है वो भी अब ज़रूरत नहीं है।
आ, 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 अब देखिए, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हो, क्या कभी भी एक परिवार को चलाने के लिए भी एक सामान्य बात, छोटी सी बात आपके माध्यम से सब लोगों तक पहुंचाना चाहूँगा, क्या एक परिवार के अंदर 80 प्रतिशत सदस्य, बड़ा कुटुंब, दादा का परिवार बहुत बड़ा है, 80 प्रतिशत सदस्य सहमत होंगे तभी निर्णय होगा, तो क्या वो परिवार भी चलेगा क्या? जब देश चलाना है और कह दिया कि हम उसी मामले में लेंगे जैसे रक्षा से संबंधित है, चाहे आप रेलवे से संबंधित है, चाहे परिवहन से संबंधित है, तो ही हम जमीन लेंगे। अरे एक्ट में प्रावधान कर रहे हैं तो जरा समझो, सुनो, उसके बाद आगे बढ़ो। और 21 मुख्यमंत्रियों ने लिखित में, और अभी गडकरी जी ने कहा भी था, साफ साफ कहा कि हमारे सारे के सारे प्रोजेक्ट रुके पड़े हैं, हो नहीं सकता, कोर्टों में मामले चले गए और विकास के काम रुक गए। 400 करोड़ की थी जो, जो चालीस, चार सौ करोड़ की जगह 800 करोड़ हो गए, रेट्स बढ़ रही है। ये सारी समस्या डेवलपमेंट की आई थी ना, उनको देखते हुए निर्णय किया है। किसान, मेरे किसान भाई को किसी प्रकार का कोई कष्ट, अरे वो गरीब बाप का बेटा जिसने बहुत गरीबी देखी है, देश के प्रधानमंत्री जी ने सब पता है, किसानों की गरीबों की बात को भली प्रकार से जानता है। अरे पीएम बनने के पहले मैं आपको बताऊं, आपकी टीवी में बताया होगा, पीएम की शपथ लेने के पहले कहा था उसने कि ये सरकार गरीबों को समर्पित सरकार है।
उन्होंने किसानों को, नारायण जी वही बात उठती है कि गरीबों की गरीबी से निकले हुए प्रधानमंत्री, उन्होंने देखा है किसानों को उजड़ते हुए, उन्होंने देखा है किस तरह से औद्योगिकरण के माध्यम से बेरोजगार हो गया किसान, सड़कों पर आ गया, सड़क शहर की सड़कों को नापने को मजबूर हो गया। आज उनके क्या हालात है कोई पूछने को तैयार नहीं है। क्या प्रधानमंत्री को नहीं चाहिए था कि इस लैंड एक्विजिशन को लाने से पहले कहीं ये भी करते कि किसान को कैसे स्थायित्व दिया जाए, इसका भी कोई कानून लाते, किसान कैसे बचे इसका भी कोई कानून लाते, खेती कैसे बचे इसका कोई कानून लाते, किसान और किसान का परिवार कैसे मजबूत हो इसका कोई कानून लाते। औद्योगिकरण के लिए लैंड एक्विजिशन का कानून लाने की इतनी जल्दबाजी दिखाई सरकार ने, क्या किसानों की मजबूती के लिए कोई कानून ला सकती थी ये सरकार? क्यों नहीं लाई?
अब मुझे समझ में आया, जिस प्रकार का प्रश्न आपने किया है उससे शायद लगता है कि इस देश का मीडिया भी और पूरी तरह से लैंड एक्विजिशन बिल को न पढ़ के और जो प्रेजेंट किया जा रहा है, अरे भैया जरा पढ़ो तो सही, उसमें साफ कहा है कि किसान का बेटा मात्र किसान न रहे, किसान की फसल वहीं पर गांवों तक न रहे, सेठिए बिचौलिए जाकर के सस्ते में न खरीद ले, तो क्या उस गाँव के अंदर सड़क नहीं चाहिए? सड़क जाने के लिए क्या एक्विजिशन नहीं करना पड़ेगा? क्या उस किसान के बेटे को नौकरी नहीं दिलानी? क्या कोई उसी क्षेत्र के अंदर बड़ा कोई, जैसे अभी करके आए एमओयू, और एक देश के अंदर बहुत बड़ा जो है हमारी इंडस्ट्री खुलने वाली है, फैक्ट्री खुलेगी, भारत सरकार से उनका समझौता हो गया और हमने कहा, कह दिया कि इतना परसेंट हमारा, इतना विदेश का, एक बहुत बड़ी फैक्ट्री खुल गई, तो वहाँ पर और क्या उस उस एरिया के किसान के बच्चे नौकरी नहीं करेंगे क्या? ये सारी बातें। अरे भाई नरेंद्र भाई मोदी जो तय करते हैं ना, केवल बोलते नहीं, करके दिखाया। गुजरात को जाकर के उठा के देख लीजिए
के हित में जैसा आप दावा कर रहे हैं, फिर क्यों नहीं किसान सहमत है, क्यों नहीं आम जनता सहमत हो रही है, क्या कारण है ये सब?
सब। देखो जी, देखो मैं आपको कहूं, अभी आपने रैली देख ली, अरे हम भी तो विपक्ष में थे, यही मैदान था, किसानों को लेकर हमने भी पचासों बार जो आंदोलन किए थे, क्या हालात थे?
एक रेलगाड़ी निकली, वो भी राजस्थान की बता रहा हूं, जाने की बात कर, पहले तो लड़े कि साहब कौन साधन करेगा, कौन नेता क्या करेगा, ये हमारे विपक्ष भाइयों का चला। फिर एक रेलगाड़ी कर दी तो वो चलते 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 पहुंची। तो एक रेलगाड़ी की जरा संख्या देख लीजिए, क्या राजस्थान में इतने किसान है क्या? और वो भी प्रायोजित तरीके से। इसलिए मैं बिल्कुल नहीं मानता कि ये मात्र जो है प्रचार प्रसार करके झूठा भ्रम फैलाया जा रहा है। संपूर्ण किसान, अरे भाई किसानों की जो यूनियंस है ना, उनसे भी वार्ता हुई है, मुख्यमंत्रियों से वार्ता हुई, ईमानदारी से नेता, कांग्रेस के नेता कहते हैं नहीं नहीं साहब ठीक है, लेकिन राजनीति है, हमें तो करना पड़ेगा।
अब राज्यसभा की वही फिर क्वेश्चन मार्क है जिसके तो आप भी मेंबर हैं, क्या करेगी इस लैंड एक्विजिशन बिल को लेकर सरकार, कैसे इसको या वापस बार बार अध्यादेश के जरिए ही काम चलाएगी?
मैं सोचता हूं कि इसकी अब आगे आवश्यकता अध्यादेश की नहीं रहेगी। लोकसभा से तो पारित है और ये बिल राज्यसभा के अंदर जो आएगा, अरे हम तो कहते हैं लाओ गिराओ ना, कौन मना करता है? ये थोड़ी कहते हैं आप तो डिबेट के लिए तैयार नहीं, आप तो बैठने के लिए तैयार नहीं, बिल को पेश कर, करवाने के लिए भी तैयार नहीं। ये हालात जो है हमारे राज्यसभा में बिल्कुल इस बार जो है बिल को पेश किया जाएगा।
तो इस बार पेश होगा
पेश करने के बाद में जो भी तय हो, या तो बिल वोट करके गिरा दो, नहीं चाहते हो तो कहो कि भाई ये लो साहब आप नहीं चलते, या कहते हैं कि नहीं साहब और कोई प्रवर समिति को सौंपना है तो वो करवा दो, कुछ भी करवाओ करेगा सदन। लेकिन आप देखेंगे राज्यसभा की हालात ये है कि आके सभापति के चारों तरफ घेरा डाल के टीवी की तरफ मुंह करके नारे लगाने के सिवाय भाई कुछ भी तो नहीं करते। ये है राज्यसभा की गतवार की स्थिति।
तो इस बार क्या स्ट्रेटेजी बनाई है?
वो तो हमारे राष्ट्रीय नेतृत्व जैसा तय करके और हमें जैसा निर्देश देंगे उसके अनुरूप हम लोग जो है हमारी पूरी टीम काम करेगी।
नरेंद्र मोदी बार बार कह रहे हैं और अमित शाह ने भी कहा है कि अब ये लैंड एक्विजिशन को बिल को लेकर सरकार जनता तक जाएगी, उनको समझाएगी।
एक मई से जैसे ही हम अभियान चल रहे हैं ना, संपर्क अभियान जो हमारा चलेगा, इसके अंदर हम ये सारी बातें लेकर के और उन कार्यकर्ताओं के माध्यम से घर घर जाएंगे, किसानों के बीच में जाएंगे, हमारे नेता लोग जाकर के मीटिंग्स भी लेंगे अपने अपने क्षेत्र में। और मैं कहता हूं कि नेताओं को भी आ जाएगी, सद्बुद्धि देंगे, नेता भी जो है समझेंगे। समझने के बाद जिस प्रकार से माइंस का और कोल्स का जो बिल पास करवाया था, एक बार तो अड़ गए थे, उसके बाद में बिल्कुल साथ रह के पास करवाया।
यानी कि साथ आ जाएंगे आपको लगता है?
बिल्कुल हम चाहते हैं कि आ जाए।
नारायण जी एक और, क्योंकि राजस्थान के सदस्यता प्रभारी हैं, एक करोड़ सदस्य कब पूरे हो रहे हैं आपके?
देखिए, हमारा एक करोड़ का नहीं है, हमारे को लक्ष्य जो दिया है वो दिया है पिचासी लाख, क्योंकि हमारे को एक करोड़ और अड़तालीस लाख वोट मिले थे। क्योंकि ये जो हमारा काम है ना, परसेंटेज कितने हुए तो उसमें से कितने, तो ये हमने तय करके पिचासी लाख सदस्यों का कहा था।
तो परसेंटेज।
मैं धन्यवाद दूंगा मेरे उन सभी कार्यकर्ताओं को और उन सभी जनप्रतिनिधि नेताओं को, उन्होंने मेहनत की। मेहनत करने के बाद में हम पिचहत्तर लाख को हम क्रॉस कर गए। अभी हमारा एवरेज करीब करीब पचास पचपन हजार जो है नए सदस्य जुड़ रहे हैं। सदस्यता अभियान को हम और गति देकर के हमारा पहला प्रयास तो ये रहेगा कि हम आने वाले सप्ताह भर जो हमारे पास बचा है छह सात दिन, उसके अंदर हम हमारे लक्ष्य को प्राप्त कर लें, पिचासी लाख सदस्य बना दें।
तो ये थे भारतीय जनता पार्टी के नेता Narayan Panchariya. अगले हफ्ते फिर मिलेंगे एक और हस्ती के साथ।